किसी भी क्षेत्र के विकास के लिए शिक्षा प्रणाली का मजबूत होना आती आवश्यक है। देश का विकास उसकी शिक्षा प्रणाली पर ही निर्भर होता है क्योंकि देश के विकास के लिए देश का प्रतियेग नागरिक जिमेदार है और वो ही अपने ग्यान, संसकार, शिक्षा के आधार पर देश को एक शीश स्थान दिला सकता है। यदि शिक्षा प्रणाली में दोश पाए जाते है तो यह देश को अंधकार की ओर ले जाता है। शिक्षा में उन सभी पहलूओं को शामिल करना जरूरी होता है जो किसी भी बच्चे के शारी रख मानसिक विकास के लिए भी जरूरी हो और इनके बिना किसी भी प्रकार की शिक्षा का होना बेकार ही है। भारतिय शिक्षा प्रणाली की नीव सन 1835 में लाट मैं कालाइक के द्वारा रखी गई थी। वरत्तमान समय में उपयोग में लाए जाने वाली इंडियन एजुकेशन सिस्टम वित्रश शिक्षा प्रणाली का ही प्रतिरूप है। इंडिय शिक्षा प्रणाली कितने आगे निकल पड़ी है। शिक्षा वह यंत्र है जो किसी के जीवन को आगे बढ़ने, किसी के भी जीवन को बहतर बनाने और किसी को भी सफलता, दिलाने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। शिक्षा सभी के जीवन में एक महान भूमे का नि क्यूंकि वह मनुश्य के जीवन में सकारात्मक प्रभाव डालती है। शिक्षा किसी भी व्यक्ति के जीवन में आगे बढ़ने के लिए रूजी पैदा करती है। शिक्षा केवल स्कुल जाने से ही नहीं मिलती है हमें टीवी न्यूस पेपर, हमारे पास के वात्वरण से भी हमें मिल सकती है। शिक्षा केवल के ताबें पढ़ना नहीं है बलकी समानता, व्यवहार, संस्कृति आदी में भी अच्छा प्रदर्शन करना भी शिक्षा के अधीन है। परतमान शिक्षा प्रणाली का महत्व केवल इतना रह गया है कि हर कोई शिक्षा केवल इसलिए पाना चाहता है कि व भारत की शिक्षा प्रणाली के दूश इंडिर्न एजुकेशन सिस्टम का सबसे बड़ा दूश यह है कि देश में हर जगह पर शिक्षा देने वाले संस्थान और विश्वविद्याले की संख्या काफी अधीक हो गई है। शिक्षा देना कोई गंदा काम नहीं है लेकिन शिक्षा के नाम पर व्यापार किया जाए तो फिर शिक्षा का कोई मतलब ही नहीं रह जाता है। देश में कई संस्थान ऐसे है जो शिक्षा के साथ साथ छात्रों का भविश्य बनाने में जोड़ देते हैं और कैसी भी हालात में वो छात्रों का भविश्य बनाते हैं ले कास कर सकता है। शिक्षा का अर्थ केवल किताबी ज्ञान से ही नहीं होता। शिक्षा के अंतरगत ज्ञान के साथ साथ किसी व्यक्ति के संसकार आचरण का हुना भी आवश्यक है इनके बिना। शिक्षा का हुना ना के बराबर है। भारतियर शिक्षा प्रणाली में बहुत कि यह ब्यक्ति पाने के लिए शिक्षित तो कर सकती है लेकिन यह किसी व्यक्ति को नौक्री देने लाएक नहीं बना सकती है, हर कोई केवल यह देखता है कि क्या वह पड़ा लिखा है या नहीं जिस कारण पड़े लिखे होने के वावजूर भी लोग कुछ कर नहीं पाते और जो करना चाहते हैं उनके पास शिक्षा के प्रमान प्रतर नहीं होते, भारत में 2010 को शिक्षा का अधिकार अध कर कर प्रदान किया जाये, इसके आलवा भी इस अधिनियम में बहुत सी नियमों को बर् नन किया गया है, जिन में से कुछ इस तरह है, बच्चों का निवास स्थान से एक किलोमीटर के अंदर परात्मेक विद्याल्य कीमेडियालय का होना आवश्यक है, विद्यालयों में बच्चों को पीटना या कोई मानसिक यातनाय देना मना है। बच्चों को फेल या उन्हें स्कूल से आठ वर्षों तक की शिक्षा पूरी करने तक विद्याले से नहीं निकाला जा सकता है। विद्याले में प्रती एक 30 बच्चों के लिए एक शिक्षक और एक शिक्षक के लिए एक कमरा होना अनिवार्य है